दोस्तों, इन दिनों पूरी दुनिया अफगानिस्तान और तालिबान में उलझी हुई है। विश्व की निगाहें तालिबानी सरकार पर टिकी है, जिसके पंजशीर में पांव लड़खड़ाए तो पाकिस्तानी फौज भी वहां धमक गई। तो भारत भी अफगानिस्तान में अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए अंदर खाने लगा है। खैर, इस वक्त हम isro से जुड़ी खबरों से हट गए, लेकिन दोस्तों इसी दौरान भारत की सुपर संस्था ने आपको खुश होने का एक और मौका दे दिया है। मौका भी ऐसा कि जिस मिशन को दुनिया फेल बताने लगी थी, जिस मिशन को आखिरी वक्त में आंखों से ओझल होते देख आपकी और हम सभी की उम्मीदें जवाब दे चुकी थीं, वो chandrayaan 2 एक बार फिर क्रांतिकारी जानकारी के साथ दुनिया के सामने आया है। isro के chandrayaan 2 का दुनिया में भौकाल, चांद पर भारत के सबसे बड़े योद्धा की करामात। दोस्तों, कुछ दिन पहले हम सभी भारत के एक मिशन जी सैट वन के ब्रह्मांड में खो जाने से निराश हुए थे, क्योंकि वो भारत को दुनिया के किसी भी देश की जासूसी करने की कुव्वत दे देता। आज अफगानिस्तान के जिन इलाकों में तालिबान और पंजशीर के योद्धा भिड़ रहे हैं, वहां हमें चप्पे चप्पे की खबर होती। लेकिन दोस्तों, वो मिशन आखिरी दस सेकंड में नाकाम हो गया। सैटेलाइट अनंत अंतरिक्ष में खो गया। लेकिन दोस्तों, आज से दो साल पहले भी हम एक और मिशन को आखिरी वक्त में अपने आंखों से ओझल होते देख रहे थे। नाम था chandrayaan 2. लेकिन दोस्तों, दरअसल वो नाकामयाब मिशन नहीं था और आज जब दुनिया को उसकी असली सच्चाई पता चली है तो भारत के दुश्मन इस chandrayaan 2 की कामयाबी जानकर छटपटाने लगे हैं, क्योंकि दोस्तों chandrayaan 2 के ऑर्बिटर ने वो करामात की है जिससे पूरी दुनिया में तहलका मच गया है। भारत के chandrayaan 2 ने चंद्रमा के नौ हज़ार से ज्यादा चक्कर पूरे कर लिए हैं और उसने भारत को वो क्रांतिकारी जानकारी दी है जिसे पूरी दुनिया सलाम कर उठी है। चांद पर जिंदा है mission chandrayaan 2. भारत के दूसरे चंद्र mission chandrayaan 2 ने चंद्रमा पर पानी की मौजूदगी का पता लगाया है। मिशन के दौरान मिले आंकड़ों से यह खुलासा हुआ है कि चांद की सतह पर पानी के अणु हैं। chandrayaan 2 mission का ऑर्बिटर चंद्रमा के नौ हज़ार से ज्यादा चक्कर लगा चुका है। चंद्रमा की सतह से सौ किलोमीटर ऊंचाई वाली कक्षा में chandrayaan 2 ने दो साल पूरे कर लिए हैं। chandrayaan 2 के आठ उपकरण लगातार ऑब्जर्वेशन कर तगड़ी जानकारी दे रहे हैं। दो हज़ार आठ में भेजे गए भारत के पहले mission chandrayaan वन ने दुनिया को पहली बार चांद पर पानी होने की जानकारी दी थी।
दोस्तों, भारत के chandrayaan वन, इसके बाद chandrayaan 2 के आंकड़ों पर अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा भी मुहर लगा चुकी है। ISRO दुनिया में अपने किफायती और भरोसेमंद स्पेस प्रोजेक्ट्स के लिए जाना जाता है, लेकिन हाल ही में फेल हुई कई लॉन्च से ISRO की साख पर उंगलियां उठ गई थीं। लेकिन ISRO की ये कामयाबियां उन सवालों का मुंहतोड़ जवाब मानी जा रही हैं। chandrayaan 2 mission को जुलाई दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च किया गया था और इसने छह से सात सितंबर की रात को चांद पर उतरने की कोशिश की थी, लेकिन इसका रोवर और लैंडर सेफ लैंडिंग नहीं कर पाए। चांद पर उतरने की की थी कोशिश। chandrayaan 2 mission भारत की चांद की सतह पर उतरने की पहली कोशिश थी। इसके तहत एक ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर को भेजा गया था, लेकिन लैंडिंग से कुछ सेकंड पहले लैंडर का कंट्रोल रूम से संपर्क टूट गया था, जिसके बाद उससे संपर्क की सारी कोशिशें बेकार हुईं। हालांकि दोस्तों, भले ही भारत चांद की सतह पर नहीं उतर पाया, लेकिन उसने कई ऐसी उपलब्धियां हासिल कर लीं जो आने वाले वक्त में दूसरे मिशन में सहायता करेंगी। अब ऑर्बिटर चांद के चारों ओर परिक्रमा करते हुए बेहद क्रांतिकारी और नई खोजें कर रहा है। ऑर्बिटर से चांद की सतह पर हाइड्रोक्सिल और पानी के अणुओं का पता चला है। करंट साइंस जर्नल में प्रकाशित रिसर्च में बताया गया है कि चांद की सभी प्रकार की सतहों पर हाइड्रेशन एब्जॉर्प्शन पाया गया है। आंकड़ों की शुरुआती समीक्षा में चांद की सतह पर हाइड्रेशन का पता चला है। उनतीस डिग्री नॉर्थ से लेकर बासठ डिग्री नॉर्थ के बीच स्पष्ट तौर पर हाइड्रोक्सिल और पानी के संकेत मिले हैं। चांद के जिस हिस्से में सूरज की रोशनी पड़ती है वहां ऐसे ज्यादा संकेत मिले हैं। Indian Institute of Remote Sensing के वैज्ञानिक मानते हैं कि स्पेस वेदरिंग की वजह से चांद पर हाइड्रोक्सिल और पानी मौजूद हो सकते हैं। स्पेस वेदरिंग उस प्रक्रिया को कहते हैं जब सौर हवाएं चांद की सतह के साथ टकराती हैं। इसके साथ कुछ अन्य कारकों की वजह से केमिकल चेंज होते हैं जो हाइड्रोक्सिल बनने का कारण हो सकते हैं। वैज्ञानिकों ने इस जानकारी को बेहद अहम माना है। हाइड्रोक्सिल ऑक्सीजन और हाइड्रोजन परमाणुओं से मिलकर बनने वाला पानी का वो हिस्सा है जो हाइड्रोजन के साथ जुड़कर पानी का एक अणु बनाता है। पानी बनाने के लिए हाइड्रोक्सिल ही उत्तरदायी होता है। chandrayaan 2 mission से मिले ये आंकड़े दुनिया भर में भारतीय स्पेस एजेंसी ISRO के मिशन का डंका बजा रही हैं। भले ही chandrayaan 2 ने चंद्रमा की सतह पर हार्ड लैंडिंग की, लेकिन chandrayaan 2 के बाकी के हिस्से सौ फीसदी सही काम कर रहे हैं और इसने वो टास्क पूरा किया है जो चीन भी अपने रोवर उतारकर भी नहीं कर पाया है। chandrayaan 2 की कामयाबी भारतीय वैज्ञानिकों की उम्मीद से भी ज्यादा है।
चंद्रमा के कक्षा में chandrayaan 2 के दो साल पूरे हो जाने की स्थिति में isro प्रमुख के सिवन ने चंद्र विज्ञान कार्यशाला दो हज़ार इक्कीस का उद्घाटन किया है। isro प्रमुख सिवन ने chandrayaan 2 के आंकड़े और विज्ञान दस्तावेजों को जारी किया। साथ ही उन्होंने chandrayaan 2 के कक्ष पेलोड का डेटा भी जारी किया। isro ने बताया है कि chandrayaan 2 के बाकी हिस्से बिल्कुल ठीक तरीके से काम कर रहे हैं। चंद्र मिशन की कामयाबी पर नासा भी हैरान। isro के पूर्व चेयरमैन ए एस किरण कुमार ने कहा है कि chandrayaan 2 पर लगे इमेजिंग एवं वैज्ञानिक उपकरण शानदार डाटा उपलब्ध करा रहे हैं। chandrayaan 2 के उपकरणों में वास्तव में कई नए फीचर जोड़े गए हैं, जिसने chandrayaan वन द्वारा किए गए ऑब्जर्वेशन को नई और अधिक ऊंचाई पर पहुंचाया है। chandrayaan 2 की प्रोजेक्ट डायरेक्टर वनीथा एम ने कहा कि इसकी सभी उप प्रणालियां ठीक ढंग से काम कर रही हैं। उम्मीद है कि इससे कई और वर्षों तक अच्छे डाटा मिल सकेंगे। आपको बता दें कि भारत के इस मिशन पर नासा लगातार नजर रख रहा है, क्योंकि हाल ही में chandrayaan 2 ने चंद्रमा को लेकर एक अहम जानकारी पूरी दुनिया को बताई थी। पिछले ही महीने chandrayaan 2 ने पूरी दुनिया को बताया था कि चांद की सतह पर हाइड्रोक्सिल और वाटर मॉलिक्यूलस यानी पानी के अणु मौजूद हैं। वैज्ञानिकों ने चांद की खनिज संरचना को समझने के लिए ऑर्बिटर के इमेजिंग इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोमीटर से मिले आंकड़ों का अध्ययन किया। इससे चांद की सतह पर पानी मौजूद होने के संकेत सामने आए हैं। दोस्तों, भले ही भारत चांद के दक्षिण ध्रुवीय क्षेत्र में नहीं उतर पाया था, लेकिन उसने कई ऐसी उपलब्धियां हासिल कर लीं जो आगामी मिशन में सहायता करेंगी। isro ने chandrayaan 2 पर रोवर को लेकर हुई गलती को पकड़ लिया है और इस बार isro कोई भी गलती नहीं करने वाला है। अब isro chandrayaan थ्री मिशन की तैयारी कर रहा है। isro प्रमुख के सिवन ने बताया कि chandrayaan थ्री बहुत कुछ chandrayaan 2 जैसा ही होगा, लेकिन इसमें कोई ऑर्बिटर नहीं होगा। जो ऑर्बिटर chandrayaan 2 में था उसी का इस्तेमाल chandrayaan थ्री के लिए भी किया जाएगा। isro एक प्रणाली विकसित कर रहा है और यह मिशन दो हज़ार बाईस में लॉन्च कर दिया जाएगा। दोस्तों, भारत पूरी दुनिया में सबसे किफायती लॉन्च करने के लिए भी जाना जाता है। भारत का mission chandrayaan 2 की लागत हॉलीवुड फिल्म ग्रेविटी के बजट से भी कम थी।